नमस्कार दोस्तों, मैं महिमा आज आपको सुनाने जा रही हूँ हिंदी की सरवाधेक लोगप्रिय लिखे काओं में से एक मृदुलागर के द्वारा लिखी हुई कहानी मृदुलागर को परंपरागत तरीके से हटकर लिखन के लिए जाना जाता है तो आएए सुनते हैं उनके द्वारा लिखी हुई कहानी एक और विवाह तो आखिर कुमल जी ने विवाह कहे लिया प्रेम ने सुसजित बधु का हाथ दवाते हुई कहा अजी यह कोई हमारी तुमारी तरह पल्लू पकड़कर किया गया विवा थोड़ी ही है प्रेम विवाह है एकदम अपनी पसंद अपनी इच्छा एक एक की उतकर लालसा स्रीमती स्रीवास्तब ने कटटा को हसी से ढखने का निस्फल प्रियास करते हुए कहा प्रेम विवाह के अलाबा द्वेश विवाह कैसा होता है जी रानी ने कहा और वातावरण में आ रही कटता हसी में बह गई स्रीमती स्रीवास्तब की बात एक तरह से कोमल की कही हुई थी जब तब वह कॉलेज के स्टाफ रूम में कहा करती थी मैं व्यवस्थित विवाह में विश्वास नहीं करती वो विवाह नहीं जवर्दस्ती किसी का पलू पकड़ लेना होता है दो कारणों से ऐसा कहनी की आवश्यक्ता पड़ सकती है आर्थि कब लंबन की खोज या शारीरित भूक पहले की हमें जरूरत नहीं है और रहा दूसरा तो उसके लिए विवाह की आवश्यक्ता नहीं है बहतर है मुक्त प्रेम जो बासी होने पर फेका जा सकता है विवाह तब कहना चाहिए जब पुरुष को उसके बिना सब अर्थ हीन मालूम पड़े और इस्त्री उसके बिना भी पूर्ण समर्पन को व्यक्र हो तब ही वास्तवी कैक्य हो सकता है चार बहनों के परिवार में कोमल बुद्धी जी भी मानी जाती थी पिता बुद्धी जी भी थे ही और एक कमपिनी के मालिक नौकर, चाकर, गाड़ी वंगला से लेकर पुत्र के अभाव में पुत्रियों को उच्च सिक्षा वा सुतंतर बिचार देने में जुटे थे सब बहनों में कोमल पढ़ने लिखने में तेज थी इस्कुल कॉलेज में हमेशा प्रथम आती रही साथ ही नाटक ब्याख्यान, बिचार गोश्ठी यादी में आगे रहकर उसने राजनीती शास्तर में पीएजडी कर डाला अपने बिचारों को बिना हिच्चा किसपष्ट कह देना उसका ब्रत था बुद्धी जीबी होने के नाते उसके विवा की चिंता माता पिता को नहीं थी उनका खयाल था कि उसे विवा में रुची नहीं होगी बड़ी और छोटी बहन का सुपात्र देखकर यथा समय विवा हो गया कोमल दिल्ली के कॉलेज में लेक्चरार हो गई पढ़ने लिखने और तर्क करने में समय विताने लगी देखने में कोमल सरस्प्रियसी नारी थी दुबली पतली देह गेहुआ रंग साधारन नाक नक्ष पर बड़ी बड़ी रसीली आँखें और भाव प्रवन वाड़ी लगता ये अपनी आँखों से ब्यंग का आवरन हटा कर किसी पुरुस पर टिका दे तो चारों और का वातावरन सुरभी बनलुप्त हो जाए ऐसा ही मदुमास उसकी बाड़ी में छुपा था पर सुनने को मिलती थी वही हलके से ब्यंग से युक्त तर्क से बोजिल बातें एक दिन उसने ये जरूर कहा था कि जीवन में हमें सेक्स से जादा रोमांस की जरूरत होती है और व्यवस्थित विवाह का अर्थ होता है रोमांस को तिलांजली इस पर नानी ने कहा था बिवाह सभी व्यवस्थित होते हैं यहां बाहरी सज्जा को परक कर और वहां पश्चिम में बाहरी सज्जा में बहे कर सच्चा प्रेम होने पर उसे बिवाह की अगनी परिक्षा में ना डाला जाए तो अच्छा है जहां तक अपना सवाल है मुझे बच्चे चाहिए बिना विवाह के मिल जाएं तो बहुत खुश बिना विवाह करना ही पड़ेगा रानी चंचल आत्म निर्भर और इस्पष्ट बादी लड़की थी पिता थे नहीं वही माँ और छोटे भाई बहनों का पालन पोशन कर रही थी इसलिए 27 बर्स की होने पर भी विवाह नहीं कर पाई थी उसका विशेश गोण था हसना औरों पर और अपने पर उसकी बात सुन कूमल मुस्करा दी थी वह वर्टेंड रिशेल से सहमत थी कि मातरित्यू की भूख सोतंतर इस्त्रियों को नहीं होती कम से कम आनेवारे रूप से नहीं अब कूमल दुलहन बनी बैठी है वह बारात आनी के इंतजार में है उसने कहा रानी कह रही है जो हीरे की अंगूठी उंगली पर चमक रही है वो मदन जी का उपहार है भेट कहां हुई प्रेम ने पूछा किसी काम से इनके पिताजी के पास आये थे कोमल जी वहीं विराजमान थी बस जो आपस में छड़ी काम धाम भूल गए आठ वर्स अमेरिका में रहकर आये है पहले सकुचाय के भारती महिला से कैसे पेश आया जाए फिर एक दिन रास्ते में भेट हो गई कोमल जी ने चाय पीने का सुझाब रग दिया फिर क्या था लगुना में बैठ कर दिल की कह गए और अगले दिन अंगुठी लेकर हाजिर कि हाँ कहो वर्ना यहीं बैठा हूँ फस गई कोमल जी बात एक तरह से कोमल की कही हुई थी भाशा रानी की जरूर थी हाँ अंगुठी कोमल ने स्वयम खरीती थी जब उसकी सबसे छोटी बहन की शादी की बातचीत चली तो मा ने कहा एक बार कोमल से भी तो पूछ लेना चाहिए 26 पार कर चुकी है सच मुझ कोमल 26 पार कर चुकी थी रोमान्स की प्रतिक्षा प्रतिक्षा बनी हुई थी तब तक न वह किसी पुरुष की ओर आकरसित हुई थी न कोई पुरुष उसकी ओर शणक रोप से हुए होंगे पच्चिंगारी भड़क नहीं पाई थी अब मा की नजर में सुपात्र जुट गया था कोमल से उन्होंने कहा लड़का आठ साल अमेरिका में रहकर आया है न्यूक्लियर फिजिस्ट है ट्रॉम में भी काम कर रहा है शायद वापस अमेरिका चला जाए स्वतंद्र विचारों का है मिलने में क्या आपत्ती है फिर कुछ सकुचा कर यह भी जोडा सुन्दर है लंबा चोड़ा कोमल ने कह दिया था ठीक है यह सरकस्वी हो जाए पहली बार उस तीस वर्षिय सुन्दर युवक से घर पर भीट हुई मदन वाकई आकर सक था आकर सक था पौरुष का साफ तचा चोड़ा माथा कांती मैं नेत्र ठोड़ी के बीच गदगदा सजी सबरी मूच्छें भारी काले चमकदार केश और उंचा भरा पूरा शरीर चोड़े माथे पर सजे भारी केश चेहरे को लावने दे रहे थे सूट के नीचे उसकी मासपेशियां रह रहका फड़क उठती थी कोमल ने देखा और शारीर एक पुलक महसूस की चाय पानी हुआ और जैसा के वहां से लोटे लोगों का आमतोर पर होता है बाच्चीत अमेरिका के बारे में हो रही थी वहां की जिंदा दिली यहां का आलसी पन वहां की आधुनिक्ता यहां की पुरातन भगती बीच में कोमल व्यंग कस देती पर जो उत्तर मिलता उसमें आवेक कम परक ज़्यादा होती अच्छा यहां से लोग अमेरिका जाकर अमेरिकनों की तरह क्यों बोलने लगते हैं कोमल ने पूछा मदन का अंग्रेजी उच्छारण अमेरिकन चाप लिये हुए था शायद इसलिए कि अंग्रेजी हमारी अपनी भाषा नहीं है हम उसे दूसरों की तरह बोलने की कोशिस करते हैं जो भी नकल करने को मिल जाए अंग्रेज या अमेरिकन मदन ने कहा यानि की जराबी ठेस नहीं लगी थी चाय के बाद कोमल के पिता ने कहा तुम लोग बैठो हम लोग एक रिसेप्शन में जा रहे हैं पौने घंटे तक लोट आएंगे वे और माँ चले गए थे अब उनके पास प्यार कायम करने के लिए पौने घंटे का वक्त था यूँ प्रेम प्रथम द्रिष्टी में भी होता पाया गया है कभी कभी आबाजों और तस्वीरों से हो जाता है कम से कम उपन्यासों में पर यहां विवा की नंगी तलबार सेर पर जूल रही थी प्रेम का दिखावा कठिन था बाचीत में वो हलका पन और भाव नहीं आया जो आकस्मिक मिलन होने पर अनायास आ जाता है और शारीरी काकरशन की धर्ती सहज प्रेम उपजा देती है उन दोनों की बातने उसी पुराने धर्रे पर चलती गए रह रहकर कोमल की आँखें मदन के काले केशों से उसकी पिंडलियों पर फिसल जाती थी बापस मुक पर निगा ले जाने पर वो अपनी गोद में उसके घने बालों का इस पर महसूस कर उठती और सिहर जाती फिर अपने को फटकार कर बाचीत का बहुत एक इस तर बनाई रखने का प्रयत्न करती आप अमेरिका वापस क्यों जाना चाहते हैं जिन्दा रहने के लिए पैसा और सेक्सी क्या सब कुछ है जिन्दा रहने लाइक तो यहां भी मिल जाता है पर आपको कुछ अधिक चाहिए वा मुसकरा कर रहे गया चलो कम से कम दिखावा नहीं करता फिर कॉमल ने दिल्चस्प किस्ता सुनाया हमारी जान पहचान की लड़की हाली में अमेरिका से लोटी थी उसके बच्चा होने वाला था तो उसने अमेरिका में अपनी सहिली को लिखा वहां से चादरें बगेर भेज दे क्योंकि यहां ढंका सामा नहीं मिलता चादरें आई तो देखा खालिस बॉब मिटाईं की हैं सहिली ने किसी पोट से खरीदी थी मदन हस पड़ा बोला आप बहुत दिल्चस्प बातें करती हैं बिदेशी चीज़ों से लगाव सचमुष हास्यास पड़ है मैं इसलिए वहां से एक भी चीज नहीं लाया दिल्चस्प आप भी हैं कुमल ने सोचा पिता के लोटने पर मदन ने उससे कहा देखिए सर मैं आठ साल अमेरिका में रहा हूँ इसलिए एक बार मिलकर शादी नहीं कर सकता आपको कोई आपती ना हो तो मैं कुमल जी को एक बार और मिलना चाहूंगा अकेले में उत्तर कुमल ने दिया मिस्टर मदन मैं कभी अमेरिका नहीं गई फिर भी मुझे आप से अकेले मिलने में कोई आपत्ती नहीं है उसके जाने पर मानी कोमल से पूछा क्या खयाल है मौसम को देखते वे मच्छर अच्छा है कोमल ने कहा और हंस दी दूसरी भेट याया कहना चाहिए कि इंटर्व्यू लगुना रेस्त्रा में हुई मदन प्रस्न करता रहा कोमल उत्तर दिती रही आपको अमेरिका जाने रहने में आपत्ती है क्या खल आपकी बात्चीत से लगा मदन ने कहा मुझे कहीं भी जाने रहने में आपत्ती नहीं है वैसे जाना जरूरी नहीं है आप जैसा चाहें वैसा ही करूंगी बिलकुल विभाग के बाद आप काम करना चाहेंगी किस किस्म का काम मेरा मतलब नौकरी पैसों के बिना या पैसों के क्या मतलब बिना पैसा पाए नौकरी तो सभी विभाए तिस्त्रिया करती है मैं कहना चाहता था कि मुझे कोई आपत्ती नहीं है शुक्रिया एक डड़ घंटे बाद मदन ने कहा ठीक है आपको कश्ट दिया, ख्षमा कीजेगा मैं आपके पिताजी से कहे देता हूँ, मुझे सुईकार है जी, क्या सुईकार है? आप जानती तो हैं कुछ सकुचा कर मदन ने कहा मुझे से बिवाह? जी, क्यों सुईकार है? जी, मुझे से बिवाह क्यों कीजिएगा, पता तो चले जी, आप सुन्दर हैं, सिक्षित हैं, आधनिक विचाराओं की हैं पहली बार मैं ही आपके लिए मेरी राय उच्छी वनी थी आप तो ऐसे कह रहे हैं, जैसे मैं किसी कंपनी का शेयर हूँ बुरा मान गई मैंने आपसे दुबारा मिलने के लिए आपके अपमान की गरच से नहीं कहा सच मानिये मैं आपसे विवाह कहना चाहती हूँ या नहीं या जाननी कि आपने जरूरत भी मैसूस नहीं की आपके पिताजी कह चुके हैं आपको कोई आपत्ती नहीं मदन ने कुछ दुखित स्वर में कहा हो तो कहिए आपत्ती तो बहुत है उसने सोचा मैं इस तरह दो बार मिलकर किसी से विवा नहीं कर सकती विवा इसलिए नहीं किया जाता है कि पात्तर में कोई खराबी नहीं है विवा इसलिए किया जाता है कि खराबी रहने पर भी वही पसंद है वही चाहिए मन हुआ कि कह दे अभी इरादा नहीं है वह सचमच आकरिष्ट हुआ होगा तो कॉलिज में उससे मिलने की कोशिस करेगा, उसे मनाएगा धीरे धीरे वह द्रवित होगी, अंत में वह हां कहतेगी आखेट की कलपना से उसकी देह तन गई, फिर धीली पड़ गई आखेट था कहां, वे तो तराजी में तौल कर ले रहे थे कहीं यह मौका भी निकल गया तो, छी, उसने अपने को दुद कारा यह बात नहीं है, मुझे मदन पसंद है, प्रेम की बातें बाद में हो सकती है रोके के बाद, संद्या का मंगेतर उसे हर अफ़ते डाक से फूल भेजा करता है रोकने के बाद से ही तो, अगर मदन भी भेजे तो, सोच कर ही वो मुस्करा उठी मदन ने कहा, जी, क्या सोचा आपने, वह हंस दी, मुझे कोई यापती नहीं है वहां से उठने लगे तो, कुछ जीजक कर, यह भी कह गई कल मेरा कॉलेज एक बजे तक है, पर मदन शायद संकेत समझा नहीं, बोला मुझे कल ट्रॉम्बे बापस महुचना है अगले दिन कोमल ने हीरे की अंगूठी खरीद कर पहन ली और रानी को अपने प्रेम कहानी सुना डाली कैसे भेंट हुई, फिर प्रेम, और फिर कैसे सगाई पकी करते हुए मदन ने प्यार से अंगूठी उसे पहना दी बारात आ गई प्रेम ने चिला कर कहा, सब औरतें उसके पास से उठकर बाहर भाग गई शेहनाई और बैंड की मिली जुली चीख उपकार के बीच शण भर को कोमल अकेली रह गई रोकनी के बाद हुई मदन से मुलाकात उसकी आँखों के सामने घूम गई अकेला पाकर मदन ने उसे बाहों में चूम लिया प्रथम चुम्बन कई भाषाओं में पड़े कहानियों और उपन्यासों के वर्णन कोमल की आँखों के सामने से निकल गए बसंत समीर का जोंका अशोग बन में भ्रमरों की गुंजार कलिका का नया इसपर्स फुटन घूंगरूओं की जनकार ऐसा कुछ मैसूस नहीं हुआ बस इच्छा हुई कि उसे जोर लगा कर परे धकेल दे उसने हातों से मूँ ठांप लिया मदन आकरसक है उसे देखकर उसके इसपर्स मात्र की कलपना से ही वह सिहर उठती है फिर उसकी बहों में ऐसा क्यों नहीं इसलिए कि इस आकरसन पुंज को दीप्त करने के लिए जन्जा की आवश्यकता है और जन्जा है नहीं सब कुछ लीग पर चल रहा है रोखने के बाद आधुनिक लोग चुमन लेते हैं पर इस चुमन ने उसके अंतर में नहीं जहागा उसकी विशिष्टताओं को नहीं परखा वह एक प्रियोग था पर ऐसा प्रियोग जो किसी अनिश्चित आइस पस्ट पर मोहक अभियान की ओर पैर नहीं उठाता था अब क्या होगा यह प्रश्ण उठता ही नहीं था सब कुछ सुनिश्चित था क्या हो गया चुम्मन ही तो लिया है मदन ने उसे मूँ ढापे देखा तो कहा सो अमेरिका में न जाने कितनी इस्त्रियों को चूम चुके होंगे कुमन ने अपने को संभाल कर उसे छेडा हाँ मदन ने सहज भाव से कहा वहाँ चुमन का कोई महत तो नहीं है हाथ मिलाने जैसा है बस हम लोग इसे बहुत महत तो देते है आप तो आधनिक विचारों की है इर्शा तो नहीं होती न जी नहीं कौमन ने कहा बेवकूफ आदमी उन सब से मुझे क्या लेना देना यह जो तुमने मुझे अभी चूमा था वह अभी यूँ ही था अगर कह देते के उन सब का कोई महत तो नहीं था पर यह तो तुम्हारे लिए प्रेतामा मेरा प्रेम उपहार है तो मैं यतन करके वसंत का अहवाहन कर लेती मदन कहता जा रहा था अमेरिका में इस्त्रियों कितनी जागरुक होती है जीवन से उन्हें कितना प्रेम होता है खुले हिर्दय से मिलती है सबसे यहां बचपन से इस्त्रियों को सिक्षा मिलती है लज्जा की लज्जा ही इस्त्रियों का अभूशन है कोरी बगवास सेक्स को इतना ढापका चलना है तो विवा की चीखों पुकार क्यों यहां जैसे गाउँ वाले को किसान कहलानी के लिए चौथाई बीगा जमीन काफी है बैसे ही इस्त्री को विवाहता कहलानी के लिए आँख मीच का समर्पन कर देना काफी है खेर छोड़िये आप बुरा तो नहीं मानी ना आप से कहे गया क्योंकि आप आधनिक इस्त्री है उस दिन की पूरी बादचीत याद करके कोमल मन ही मन प्रार्थना कर उठ थी आज राद मुझे कोई लज्जा न रहे और जो हो मदन यह न कह पाए कि वह किसी ख्षन लज्जा है शायद वह जानती भी नहीं कि वह सुन्दर है या नहीं गर्भ है अपनी इस्पष्ट बादिता पर अपने विचारों की स्वतंत्रता पर अपनी आडम बरहीन आधुनिकता पर आधुनिकता या व्यक्तिगत जागरिती के नाम पर मदन जो उससे चाहता है उसमें पूरा वादी और सत्यवादी किस्म का जीब था जूट बोल नहीं पाया होगा शायद एक दिन इंडिया गेट पर घुमते घुमते लगा था बस कहने वाला है वे उसे अपने एक पुराने प्रेम अनुभव की कहानी सुना रहा था अमेरिका में उसे एक इस्त्री से प्रेम था प इसलिए आपसे कहा वे इस्त्री अमेरिकन थी कोमल ने पूछा नहीं भारतियर मालूम नहीं कोमल को इससे अधिक दुख हुआ एक ही इस्त्री से प्रेम किया है आपने हाँ फिर किसी से नहीं नहीं उससे पहले भी नहीं बाद में भी नहीं नहीं कोमल चुप हो गई कितना प्रियतन किया था उसने कि वह कह दे कि उसके बाद अब तुम से किया है पर उसने नहीं कहा कॉमल हाथ में बर्माला लिये दूले के सामने खड़ी थी तबी पीछे से किसी ने कहा दूला है सुन्दर कॉमल मसकरा दी उसने अपनी नजरें करती हूँ अतिशय प्रेम अमर अटूट अखंड प्रेम बार बार दोहरा कर बुद्धी और आत्मवल के जोड से कोई भी बात सच की जा सकती है ऐसा सभी बुद्धी जीवियों का विश्वास होता है फेरों पर जाने से पहले रानी उसका सिंगार दुबारा समार गई बस बीस वरस उसने कहा क्या कोमल ने पूछा तुम्हारी उम्र इससे अधिक नहीं लग रही विश्वास योग य बात नहोने पर भी सुनने में भला लगा अगनी के समक्ष वैटका कोमल ने उन विचारों को जटके से अलग कर दिया आग के कोने से वह मदन को निरक्ती परक्ती रही देखके उसके भारी काले केश याद आई अपनी हतेली पर उसके इसपर्स की सिहरन जो उस दिन चुम्मन के समय शन भर को महसूस होकर लुप्त हो गई थी देखे उसके होट उसकी मूचें कहीं पढ़ा था इटली के लोग कहते हैं दाड़ी के बिना चुम्मन ऐसा होता है जैसे नमक के बिना अंडा वह मुस्करा दी और मूचों के रहते याद नहीं आया कैसा लगा था उस दिन शायद वह बहुत हकपका गई थी अब की बार ठीक होगा मदन हाथ बढ़ा कर आग में घी दे रहा था सूट के नीचे से उसके कंदे की माश बिसियां तनी थी कॉमल का मन हुआ छू कर देखे उसकी आखें फिसल कर उसकी पिंडलियों पर आ गई उसने अपने को नहीं फटकारा यह पुरुश यह आलो के जियोती पुंज आज राज जंजा होगी ही अच्छा हुआ उसने मदन से अपने प्रेम का और उको विश्वास दिलाया और स्वेम भी विश्वास कहने का प्रयत्न किया आज उसका प्रयास सफल हो गया उसने धेर सारा घी आग में डाल दिया लप्टें भख से उपर उठ गई बदन चौक कर पीछे हट गया आज रात कोमल सोचती गई आज रात शारीरिक मिलन के बाद हिर्दय का मिलन यही होता है मिलन की चाहा मैं प्रेम या मिलन के बाद प्रेम बस मुझे लज्जा न रहे यह एक प्रयोग है एक और प्रयोग शुबे वहा निर्बिग ने समाप्त हो गया अज संकुचित सुहाग रात भी बीट गई पर जब अगली सुबे मदन ने कहा वहा तुम तो अमेरिकन इस्त्रियों को भी मात करती हो तो कोमल को तनिक सुख भी नहीं मिला प्रयोग बखू भी पूरा हुआ था उस पर गर्व किया जा सकता था पारितोश की आशा नहीं दोस्तो अभी आप सुन रहे थे मिरतला गर्ग द्वारा लिखे हुए कहानी एक और विवाह दोस्तो उमीद करती हूँ कहानी आपको जरूर पसंद आई होगी मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ धन्यवाद